आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ वह है Mirchi Ka Salan, या आप इसे बिरयानी की करी भी कह सकते हैं। किसी भी तरह की बिरयानी मिर्ची के सालन के बिना अधूरी सी लगती है, क्योंकि बिरयानी के टेस्ट को ये दुगना जो कर देती है। इस खट्टे तीखे मिर्ची के सालन को बनाने के लिए आप मेरा video देखें, पसंद आने पर आप इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर अभी तक आपने मेरे you tube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। Mirchi Ka Salan बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ ड्राई Ingredients लिए हैं। यहाँ पर मैंने 4 tbsp मूंगफली ली है, जिसको मैंने ड्राई रोस्ट कर लिया था और उनका छिलका हटा दिया। इसी के साथ में 2 tbsp Safed til लिए हैं, साथ में 8 से 10 सूखी लाल मिर्च ली है। ये कश्मीरी लाल मिर्च है जो स्पाइसी नहीं होती। इसी के साथ में 1 tbsp साबुत Dhaniya एंड 1 tsp साबुत Jeera लिया है। मैंने यहाँ पर एक फ्राइंग पैन को गर्म करने के लिए रखा है, जिसके अंदर मैंने साबुत Dhaniya डाल दिया है, साथ में सूखी लाल मिर्च, जीरा, मूंगफली और तिल सभी कुछ एक साथ डालकर हम इसे मीडियम फ्लेम पर 4 से 5 मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर लेंगे। मूंगफली पहले से ही भुनी हुई थी, इस वजह से उसका छिलका हटा हुआ है, तो बहुत ज़्यादा भुनने के लिए टाइम नहीं लगेगा और तिल और धनिए को उतना ज़्यादा टाइम नहीं लगता। अभी आप देखिए तिल और जीरा चटकने लग गया है। हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसके ठंडे होने का वेट करेंगे। मैंने यहाँ पर 8 से 10 हरी मिर्च ली है, जिनको मैंने वाटर से वॉश करके बहुत अच्छे से क्लीन कर लिया था। और अभी मैं इनमें एक हल्का सा कट का निशान लगा रही हूँ, ताकि इसके अंदर जो भी सीड्स नज़र आ रहे हैं उनको हम बाहर निकाल सकें। ये मिर्ची काफ़ी तीखी होती है, तो इसके तीखेपन को कम करने के लिए इसके सीड्स को निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप इसी तरीके से सारे सीड्स निकाल कर बाहर कर लें और अगर बहुत ज़्यादा फिर भी स्पाइसी आपको लगती है तो आप इसको फिर पानी में 5 से 10 मिनट के लिए भिगो कर रख लें और फिर आप उस मिर्ची को यूज़ करें। अभी आप देखिए हमने सारी मिर्ची में से सीड्स निकाल दिए हैं, सारे बीज निकल कर बाहर हो चुके हैं। अभी मैंने यहाँ पर इमली खजूर की चटनी ली है, जिसको मैं इनके अंदर हल्का सा फिल कर रही हूँ, ताकि जब हम इसको फ्राई करें तो ये काफ़ी टेस्ट में अच्छी हो जाए। ये खट्टी और तीखी हो जाएगी, जो टेस्ट में काफ़ी अच्छी लगेगी। आपके पास अगर इमली खजूर की चटनी नहीं हो तो आप सिंपल इमली का पेस्ट जो आता है उसको भी यूज़ करके इसको तैयार कर सकते हैं। अभी हमने सारी मिर्ची को इमली खजूर की चटनी लगाकर तैयार कर लिया है। हमने जो ड्राई रोस्ट किया था वो बिल्कुल ठंडा हो चुका है और मैं इसे ग्राइंडर जार में ले रही हूँ, जिसकी हेल्प से हम इसका एक फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर सकेंगे। आप चाहें तो एज it is grind कर लें, अदरवाइज़ आप इसमें हाफ कप वाटर ऐड करके भी इसको ग्राइंड कर सकते हैं। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग या अपनी कन्वीनियंट के अकॉर्डिंग आप इसे ग्राइंड कर सकते हैं।
लेकिन हमने इसमें वाटर ऐड नहीं किया था। आप देखिए हमारा बिल्कुल सूखा पाउडर बनकर तैयार हो चुका है। मैंने यहाँ पर एक फ्राइंग पैन में ऑयल गर्म करने के लिए रखा है। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। हमने जो मिर्ची इमली खजूर की चटनी लगाकर तैयार किया था वो हम इसके अंदर डाल देंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर हम एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। हम इसे तब तक शैलो फ्राई करना है जब तक कि इसके ऊपर वाइट स्पॉट्स नज़र ना आने लगे। ध्यान रखें, जब भी आप मिर्ची को ऑयल में फ्राई कर रहे हो उस समय आप हल्का सा ऑयल से दूर रहें, क्योंकि कितनी बार मिर्ची के चटकने से ऑयल के छींटे भी उछल सकते हैं। तो बेटर है आप बहुत केयरफुली इसे फ्राई करें। अभी आप देखिए मिर्ची हमारी बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी है। मैं इसे एक बॉल में निकाल लेती हूँ। मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के अनियन लिए हैं जिनको मैंने चॉपर की हेल्प से तैयार कर लिया था। इसी के साथ में Black Mustard seeds लिया है, आठ से दस Curry leaves, Desiccated Coconut. अगर आपके पास Desiccated Coconut ना हो तो जब आप ड्राई Ingredients को मिक्सर ग्राइंडर जार की हेल्प से ग्राइंड कर रहे हो उसी समय आप कोकोनट को भी उसी के साथ ग्राइंड करके तैयार कर लें। साथ में लिया मैंने Grated Ginger, दो से तीन Garlic Cloves, Salt, Tamarind Paste, Turmeric Powder, red Kashmiri chilli powder लिया है। मैंने यहाँ पर एक फ्राइंग पैन में थ्री टेबल स्पून ऑयल गरम किया है, जिसके अंदर मैंने half teaspoon Black Mustard seeds डाल दिया है। साथ में one teaspoon grated Garlic cloves, one teaspoon Grated Ginger और आठ से दस Curry leaves डाल रही हूँ। अभी जो हमने चॉप्ड अनियन थे वो भी हम इसी के अंदर ऐड कर रहे हैं और साथ में वन टीस्पून मैं सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। सॉल्ट ऐड कर देने से ये बहुत जल्दी भुनकर तैयार हो जाते हैं और अभी हम इसे एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे जब तक कि अनियन का कलर हल्का गोल्डन ब्राउन कलर का ना हो जाए। आप फ्लेम को कंटिन्यूस लो बनाए रखें। अभी आप देखिए अनियन का कलर हल्का गोल्डन ब्राउन कलर का हो चुका है। अभी मैं इसके अंदर one four teaspoon Turmeric Powder add कर रही हूँ। साथ में one teaspoon red Kashmiri chilli powder add कर रही हूँ और अभी हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। हल्दी पाउडर और मिर्च पाउडर के ऐड करने के साथ ही इसका कलर काफ़ी सुंदर आ जाता है। आप देखिए इसका कलर काफ़ी सुंदर आ चुका है। अभी हम इसके अंदर जो हमने ड्राई Ingredients का पाउडर बनाकर तैयार किया था मिक्सर ग्राइंडर की हेल्प से, वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। और इसी के साथ मैं इसके अंदर two teaspoon Desiccated Coconut add कर रही हूँ और इन सभी को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे।
लेकिन इसी के साथ हम इसके अंदर मिक्स करेंगे इमली का पेस्ट। मैं इसके अंदर फोर टीस्पून इमली का पेस्ट ऐड कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसकी क्वांटिटी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये सिंपल इमली का पेस्ट है, इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया हुआ है। ये हम सालन को खट्टा करने के लिए यूज़ कर रहे हैं, इसलिए अगर आप खट्टा कम पसंद करते हैं तो आप इसकी क्वांटिटी को हल्का सा कम कर सकते हैं या फिर इसकी क्वांटिटी को हल्का सा बढ़ा भी सकते हैं। सब कुछ बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। मैं इसके अंदर 500 ml वाटर ऐड कर रही हूँ और इसको हम बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी हम इसे लो फ्लेम पर कवर करके लगभग 10 से 12 मिनट के लिए कुक होने के लिए रख रहे हैं। अभी लगभग 10 से 12 मिनट हो चुके हैं। हम इसके ढक्कन को हटाकर देखते हैं। वाओ, इसकी खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। हमारा सालन बहुत अच्छे से कुक होकर तैयार हो चुका है। इसकी कंसिस्टेंसी भी बहुत प्रॉपर दिखाई दे रही है और साथ ही इसका कलर भी बहुत सुंदर आया है। अभी इस स्टेज पर जो हमने मिर्ची को फ्राई करके तैयार किया था वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स करते हुए इसे लगभग एक से दो मिनट के लिए कवर करके कुक होने के लिए रख देंगे ताकि सालन का टेस्ट और फ्लेवर मिर्ची के अंदर तक समा सके। अभी हम इसके ढक्कन को हटाकर देखते हैं। हमारा MirchiKaSalan बहुत अच्छे से बनकर तैयार हो चुका है। मिर्ची भी बहुत अच्छे से कुक हुई नज़र आ रही है और इसका कलर तो बेहद सुंदर नज़र आ रहा है। अभी मैं इसके अंदर चॉप्ड Coriander leaves ऐड कर रही हूँ। इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे और अभी ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। आप इसे किसी भी बिरयानी या फिर किसी भी राइस प्रिपरेशन के साथ ही नहीं, आप इसे पराठे, नान या चपाती के साथ भी सर्व कर सकते हैं। अभी इसमें यूज़ होने वाले Ingredients को हम एक बार फिर से रिकैप कर लेते हैं।